थोड़ी सी प्याज के बाजार में हम लोगों को कल नरमी देखने को मिली थी। अब ऐसी नरमी में एक बार फिर किसान मित्र घबरा रहे हैं कि क्या होने वाला है। प्याज में जो अभी शनिवार के दिन हम लोगों को मद्दी बाजार में देखने को मिली थी, सभी मंडियां लगभग लगभग हम लोगों को डाउन ही देखने को मिली। तो अब सोमवार के दिन क्या होगा? किसान उस दो रुपए की मद्दी से घबरा रहा है, तो क्या करना चाहिए? क्या प्याज को तुरंत बेच देना चाहिए घबरा कर? इतने दिन हमने जिस समय की राह देखी, उस समय को भूलकर हम अब उसी भाव में यदि हम प्याज को बेच दें तो फिर हमारा रुकने का कोई मकसद पूरा नहीं होता है। मैं किसी भी किसान को प्याज रोकने की बात नहीं कर रहा हूँ। जिन किसान मित्रों का प्याज ड्राई है, कलरफुल है और बहुत सुपर माल है, वह किसान चौदह तारीख के बाद अपने माल को निकालना स्टार्ट करें। और यदि आप अभी भी बेच रहे हैं तो भी सोमवार के दिन प्याज के बाजार में हम लोगों को बहुत अच्छी तेजी एक बार फिर देखने को मिलने वाली, यानी कि कल कल हम लोगों को बाजार तेज ही दिखाई देने वाला है। क्यों? उसका सबसे बड़ा कारण है कि बुधवार गुरुवार के बाद एमपी की बहुत सारी मंडियां बंद होने वाली है। अष्टमी के बाद ही बहुत सारी मंडियां बंद होगी, कुछ दशहरे के दिन बंद रहेगी। तो ऐसे इस हफ्ते में हम लोगों को छुट्टियों का सामना ज़्यादा करना पड़ेगा। बांग्लादेश की बॉर्डर भी चार दिनों के लिए बंद कर दी गई, बंद कर दी जाएगी। ऐसे में सोमवार के दिन हम लोगों को बहुत अच्छी तेजी एक बार फिर देखने को मिलने वाली है। लेकिन आप लोगों को सिर्फ एक ही बात का ध्यान रखना है कि यदि आप लोगों ने आवकों को फुल कर दिया, मंडी को फुल कर दिया, जिस मंडी की कैपेसिटी पचास हजार की है उसमें डेढ़ लाख कट्टा या एक लाख कट्टा दे दिया और आप लोग भीड़ लगाकर मंडी में पहुंच गए, तो कहीं ना कहीं वापस से आप लोगों को बाजार स्टेबल ही नजर आने वाला है। क्योंकि घबराकर माल को बेचना किसी भी प्रकार से कोई बुद्धिमानी वाला खेल नहीं है। अब हम लोगों को क्या करना चाहिए कि जिससे हम लोगों को ज़्यादा आने वाले समय में भी फायदा हो, तो हम धीरे-धीरे माल को बेचें, अच्छा माल ड्राई माल है तो रुक रुक कर बेचें, और प्याज में किसी भी प्रकार की कोई मंदी आने वाली नहीं है। साउथ में आज भी बारिश हो रही है, वहाँ की कंडीशन ये है प्याज की कि वहाँ का प्याज पूर्ण रूप से डैमेज ही आने वाला है। अलवर की किसी प्रकार से अभी कोई चिंता इस महीने में नहीं है। फिर से हम लोगों को एक घबराहट सी महसूस हो रही है कि यार अब प्याज को बेच दिया जाए, क्योंकि किसानों का सीजन भी आ चुका है, किसानों की सोयाबीन कट चुकी है, अब वह दूसरे कार्यों में व्यस्त रहेंगे, दूसरी खेती को लगाने में व्यस्त रहेंगे, कोई नर्सरी लगाएगा, कोई गेहूं की बौनी करेगा, कोई लहसुन की बौनी करेगा, तो सभी किसान अपने उस कार्य में व्यस्त होने वाले हैं। इसी व्यस्तता के कारण घर में विचार विमर्श के बाद प्याज को तुरंत बेच दिया जा रहा है और बेचना भी चाहिए, धीरे धीरे अपने माल को बेचना चाहिए। अभी भी मैं यही कह रहा हूं कि धीरे धीरे अपने माल को बेचना चाहिए। अब बहुत सारे किसान मित्र बात कर रहे हैं कि बांग्लादेश की बॉर्डर बंद होने से बाजार की स्थिति डाउन होगी, लेकिन आपको बताऊं कि कल जहां पर पिचहत्तर छिहत्तर रुपये बीडी टका जो बांग्लादेश का टका है उसमें माल हमारा इंडिया से गया हुआ था, आज बयासी तिरासी रुपये में बीडी टका में माल गया हुआ है। तो आज भी बॉर्डर टाइट ही खुलने की एक उम्मीद हम लगाते हैं, लेकिन प्याज का बाजार डाउन किसी भी कंडीशन में होने वाला नहीं है। अब बहुत सारे किसान मित्रों के प्रश्न रहेंगे कि तेजी किस वजह से आएगी। भाई साहब, त्योहारी मांग होने से प्याज के बाजार में एक बार फिर बहुत अच्छी हलचल हम लोगों को देखने को मिलने वाली है। किसी भी प्रकार से बाजार त्योहार में कभी कम नहीं होता, बहुत तीन गुनी मांग प्याज की बढ़ जाएगी, बिक्री भी आप लोगों को बहुत अच्छी दिखाई देने वाली है। प्याज की बिक्री बहुत अच्छी खुलने वाली है कल से, क्योंकि त्योहारी सीजन है, त्योहारों की छुट्टियां भी पड़ रही है, इस कारण से तीन गुना माल हम लोगों को बाजार में चाहिए, तो इसलिए बाजार में अच्छी चाल हम लोगों को कल से मिलने वाली है। किसी भी प्रकार से प्याज के बाजार में मद्दी होने वाली नहीं है। और जो मद्दी के खिलाड़ी हैं, जो सिर्फ मद्दियों में ही आते हैं, उन लोगों से मैं कहना चाहता हूं कि आप लोगों ने जब मद्दी हुई थी उस उस समय पर क्या कहा था, लेकिन जब तेजी हुई आप लोग बिल्कुल चूहे की तरह अंदर भरा गए, अंदर घुस चुके हैं। तो ऐसे लोगों से बचकर रहे किसान मित्रों, किसी भी प्रकार से घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। बाजार बहुत अच्छी कंडीशन में है और अच्छी कंडीशन में जाने वाला है, तो आप लोग निश्चिंत होकर अपने माल का विक्रय करें। पश्चिम बंगाल सॉरी कर्नाटक में, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में रुक रुक कर बारिश हो रही है और 9 तारीख तक बारिश का अनुमान हमारे मौसम विभाग भी लगा रहा है और हमारे मौसम वैज्ञानिक डिजिटल दरबार साहब भी लगा रहे हैं। तो ऐसे में नए प्याज से किसी भी प्रकार से किसानों को घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप एक बार घबरा गए समझ लो नैया डूब चुकी है, क्योंकि अब इतना ही माल बचा है। एमपी में किसी भी प्रकार से कोई ज्यादा माल नहीं है। जो हवाएं चल रही ना, 25% माल है, 30% माल है, 40% माल, अरे भैया 40% नहीं 60% माल तो पैदा ही हुआ था एमपी में। यदि 100% हो जाता तो मैं खुद ये नहीं बोलता कि 25% 30% माल है, मैं खुद 15% की बोलता, 25-30% 40% की नहीं बोलता। तो किसान भाइयों, आप ध्यान रखें कि माल कितना है, अपने एरिया में माल कितना है और कितना बिक चुका है। हम एक प्याज उत्पादक संगठन का आविष्कार करने वाले हैं, बनाने वाले हैं। तो सभी किसान मित्र, जो किसान मित्र नए मेरे चैनल पर जुड़ रहे हैं ना, उन लोगों से भी निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और मैं एक व्हाट्सएप की प्याज की उन्नत खेती व्हाट्सएप की एक लिंक आपको दे रहा हूं, उसमें भी आप जुड़िए, ताकि आप लोगों को प्याज के भविष्य के विषय की, प्याज की खेती के विषय की सभी जानकारियां यूट्यूब चैनल पर मिल सके। और ग्रुप के माध्यम से भी हम क्या करने वाले हैं और क्या करेंगे, सभी जानकारियां प्याज की खेती की भी उसके ऊपर आप लोगों को दी जाएगी। तो किसी भी प्रकार से घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। थोड़ा थोड़ा माल हम लोगों को बेचना है। दक्षिण भारत में एक बार फिर बारिश का दौर शुरू हो चुका है। त्योहारी मांग भारत में बहुत जबरदस्त निकलने वाली है। प्याज के बाजार में किसी प्रकार से कोई नरमी हम लोगों को नहीं देखने को मिलेगी। बने रहे मेरे साथ प्याज की उन्नत खेती यूट्यूब चैनल पर और जुड़े मेरे साथ आ, मेरे व्हाट्सएप ग्रुप प्याज की उन्नत खेती पर। जय बलराम, जय किसान, जय जवान।